हलो दोस्तों स्वागत मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर बिजेश दोस्तों यह जो अपना दो-दो माक के कोश्चन का जो प्लेइलिस चल रहा है इसमें हम बारवासम करने जा रहा है ठीक है तो चलिए देखते हैं किस तरह से करना है इसको 12 सम दो माक के लिए यह रहाप के सामने तो find the ratio in which this point divides line segment joining a and b हमारे यह a है और दूसरा क्या है b ठीक है इनको यह जो आपका point p है p जो कि आपका 4,m है ठीक है तो इसको यह point p a b को divide कर रहा है तो पहले तो आपना a का coordinate लिख दो 2,3 और वहीं b का coordinate लिख दो 6,3 तो p किस ratio में उसको divide कर रहा है किसको a b को तो हम लिखेंगे let let p divides a b in the ratio m is to n ठीक है यह a b का coordinate है हमारे पास p का coordinate है तो लिख देते है इसको x1,y1 लिखते है b हमारा 6,3 है उसको आप लिखोगे x2,y2 और आपका p जो है उसका coordinate है 4,m मतलब इसको x,y लिख दो ठीक है,so यहाँ पर हम formula लगाएंगे by formula of internal division,by formula of internal division आपका coordinate जो x होता है x,p का जो x coordinate है उसका formula बनता है mx2 plus nx1 upon m plus n वैसे y का होगा लेकिन पहले हम x का value निकाल देते है what is x,x आपका already यहाँ पर 4 है ठीक है 4 already है,m क्या है नहीं पता आपको x2,x2 आपका 6 है तो यह जाएगा 6 plus n नहीं पता आपको x1 आपका क्या है 2 upon m plus n,m plus n लिख दिया ठीक है इसको solve करेंगे,so therefore 4 के past m और n यह जो है addition इसको ले जाते हैं यह जाएगा 4 into m plus n which is equal to 6 m plus 2 n ठीक है,so therefore 4 m plus 4 n equal to 6 m plus 2 n ठीक है अब क्या करोगे आप n को left hand side में लेंगे और m बॉले जो part है उसको हम लेंगे right hand side में आपको आजाएगा value 2 n equal to 2 m,so therefore m upon n का value देखोगी न तो 1 upon 1 आता है therefore n is to n जो ratio है वो कितना आ रहा है 1 is to 1 का,so आपका 1 आ गया,m आगे आपका 1 और n आगे आपका 1 समझ में आ रहा है 1 is to 1 वैसा समझो न,m का value नहीं है दोस्तो ध्यान रखो एक चीज़ ध्यान रखो,m का value नहीं है m as in 1 represent कर रहा है तो n b as in 1 को ही represent कर रहा है equal इसका मतलब equal values नहीं है representation equal है उन लोग का अगर यह 2 होता तो यह भी 2 होता समझ रहे बात को समझो important है अभी तो 1 है 1 1 है तो इसको क्या करेंगे यहां पर डालेंगे as in y का भी जो निकालने वाला था na m y2 plus n y1 upon m plus n तो इसका use करके हम y का निकालने तो y का coordinate आपका n दिया हुआ है यहां पर ऐसे काम करते हैं कि m1 और n1 लेते ने तो फिरना यह confusion हो जाए यहां पर m1 n1 as in क्योंकि 2m है न इसलिए तो यहां पर m1 n1 m1 n1 ऐसे ले लो तो better understanding के लिए अच्छा है m1 m1 यहां पर n1 m1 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 n1 समझ में आ रहा है तो यह जाएगा m1 और n1 तो y का आपका जो m है equal to m1 y2 तो यह हो जाएगा 1 into minus 3 plus 1 into 3 upon m plus n मतलब 1 plus 1 समझ में आ रहा है m1 plus n1 sorry m1 plus n1 तो 2 तो 2 left hand side में जाएगा तो यह हो जाएगा 2m equal to minus 3 plus 3 so therefore आप value देखोगे na 2m का 0 आ रहा है so m का value आपका 0 हो जाएगा समझ में आ रहा है so आपका m का value आ गया m is to n आ गया समझ में आ रहा है और वह ही आपको पुछा होगा था finally so I hope आपको यह मेरा explanation समझ में आया होगा कोई भी डाउट होगा तो comment section में आप लिक के मुझे बताएए आप mail भी कर सकते मुझे so मेरे चैनल subscribe करें शेयर करें अपने दोस्ते के साथ और हाँ facebook पे आप मुझे follow कर सकते हैं instagram पे भी आप मुझे contact कर सकते हैं देख सकते हैं और follow कर सकते हैं instagram के लिए so मिलते हैं करें वीडियो में तब रख्याल रखें और हाँ practice कर से रहें जाजा से जाजे thanks a lot for watching take care bye bye